हेलो, इस वीडियो में हम PHP में if statement क्या होती है इसके बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे if statement इसकी डेफिनेशन जानेंगे। If statement तभी एग्जीक्यूट होती है जब कंडीशन ट्रू हो। यदि कंडीशन फॉल्स हो तो कुछ भी एग्जीक्यूट नहीं होता है। तो ये if statement की डेफिनेशन है। इसके बाद हम if statement का सिंटैक्स जानेंगे। तो ये if statement का सिंटैक्स है, if condition, इसके बाद curly braces open, code to be executed, इसके बाद करली ब्रेसेस क्लोज। तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पे ये दिया गया है कि यदि कंडीशन सही है तो हमारा कोड एग्जीक्यूट होगा, अगर कंडीशन फॉल्स है तो कोड यहाँ पे एग्जीक्यूट नहीं होगा। तो ये यहाँ पे if statement का स्ट्रक्चर है। इफ़ का मतलब है यदि, यदि यहाँ पे दो कंडीशन है, एक सही है एक गलत है। यहाँ पे कंडीशन लगाई हुई है, अगर कंडीशन सही होती है तो स्टेटमेंट प्रिंट हो जाएगी। सेकंड केस में अगर कंडीशन यहाँ पे फॉल्स होती है तो यहाँ पे स्टेटमेंट आउट हो जाएगी। इसको हम यहाँ पे आगे प्रोग्राम के जरिए समझते हैं। यहाँ पे if statement का प्रोग्राम है, ये यहाँ पे प्रोग्राम दिए गए हैं। Write a program in PHP to check whether a person is adult और नॉट. ये यहाँ पे प्रोग्राम दिया गया है, इसको हम यहाँ पे प्रोग्राम के जरिए समझेंगे। तो ये यहाँ पे PHP का प्रोग्राम लिखा हुआ है, यहाँ पे लिखा हुआ है एच टी एम एल, उसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है बॉडी, उसके बाद यहाँ पे हेडिंग लगाई हुई है सबसे बड़ी एच वन, इसके बाद PHP को स्टार्ट किया हुआ है, इसके बाद यहाँ पे एज वेरिएबल लिखा हुआ है इज इक्वल टू 25 यहाँ पे वैल्यू है, इसके बाद सेमी कॉलन, इसके बाद यहाँ पे इफ़ और इसके बाद यहाँ पे कंडीशन लगाई हुई है age is greater than 18, इसके बाद यहाँ पे करली ब्रेसेस, इसके बाद यहाँ पे एको, यहाँ पे स्टेटमेंट लगाई हुई है you are an adult now, इसके बाद यहाँ पे सेमी कॉलन, इसके बाद यहाँ पे करली ब्रेसेस को क्लोज किया हुआ है, इसके बाद PHP को क्लोज किया हुआ है, इसके बाद एच वन बंद किया हुआ है, इसके बाद बॉडी को बंद किया, इसके बाद एच टी एम एल को बंद किया। इसके बाद यहाँ पे ये जो एज है यहाँ पे 25 भरी हुई है और यहाँ पे इफ़ में ये कंडीशन लगाई हुई है कि एज इज़ ग्रेटर देन 18, तो यहाँ पे 25 तक जो भी हम वैल्यू भरेंगे जो स्टेटमेंट प्रिंट होके आएगी वो ये आएगी you are an adult now. इसको हम यहाँ पे किसी और नाम से सेव करेंगे। ये देखो यहाँ पे सेव एज पे क्लिक किया, सेव एज पे क्लिक करने के बाद ये जो फाइल है इसको सेव किया जाता है, ये सी ड्राइव यहाँ पे क्लिक किया, इसके बाद यहाँ पे बाम्प 64 यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये यहाँ पे नीचे दिया गया है डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू, यहाँ पे क्लिक करेंगे।
यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये प्रोजेक्ट जो है, एक फोल्डर यहाँ पे हमने क्रिएट किया हुआ है। ये जो प्रोजेक्ट फोल्डर है, यहाँ पे हम फाइल को सेव करके रखेंगे। तो यहाँ पे हमने क्लिक किया, इस प्रोजेक्ट फोल्डर में ये फाइल सेव होके आएगी। यहाँ पे हम इसको नेम देंगे आर टी। आर टी यहाँ पे हमने फाइल नेम दिया। इसके बाद यहाँ पे PHP की एक्सटेंशन लगाएंगे डॉट PHP. ये एक्सटेंशन लगाई, लगाने के बाद हम यहाँ पे इसको सेव कर देंगे। सेव करने के बाद हम इसको मिनिमाइज़ करेंगे और यहाँ पे बाम सर्वर ये दिया गया है, यहाँ पे इसको ओपन करेंगे। तो ये देखो बाम सर्वर यहाँ पे ओपन हो रहा है। ये देखो टास्क बार में ये बाम सर्वर आ गया है। यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हम इसको ओपन करेंगे। लोकल होस्ट यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे ऊपर हम यहाँ पे लिखेंगे लोकल होस्ट, इसके बाद फॉरवर्ड स्लैश, इसके बाद प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट लिखा। प्रोजेक्ट लिखने के बाद फॉरवर्ड स्लैश, इसके बाद फाइल नेम हमने दिया था आर टी, आर टी लिखने के बाद डॉट PHP लिखने के बाद हम यहाँ पे एंटर प्रेस करेंगे। तो ये देखो यहाँ पे ये स्टेटमेंट प्रिंट होके आ गई, you are an adult now. तो ये देखो यहाँ पे एज भरी हुई है 18। तो यहाँ पे ये स्टेटमेंट प्रिंट कर रहा है you are an adult now. ये देखो you are an adult now. तो ये देखो यहाँ पे एज दी गई है इक्वल टू 25। 25 तक जो भी हम ये एज भरेंगे वहाँ पे हमें मैसेज शो करेगा you are an adult now, ये मैसेज हमें शो करेगा। अगर हम यहाँ पे 18 की जगह यहाँ पे 26 भरेंगे एज, तो यहाँ पे ये मैसेज कुछ भी शो नहीं करेगा। ये देखो यहाँ पे इसको मिटाते हैं, ये हमने मिटाया। मिटाने के बाद यहाँ पे लिखेंगे 26, एज हमने यहाँ पे 26 भर दी। इसके बाद इसको हम यहाँ पे सेव करेंगे। फाइल पे गए, सेव पे गए, ये सेव होगी। इसके बाद हम इसको रिफ़्रेश करेंगे। तो ये देखो जैसे ही हमने इसको रिफ़्रेश किया, रिफ़्रेश करने के बाद यहाँ पे हमें कुछ भी प्रिंट होके नहीं आया। तो ये क्यों नहीं आया? यहाँ पे ये देखो एज यहाँ पे दी गई है इज इक्वल टू 25। 25 से नीचे जितनी भी एज हम यहाँ पे भरेंगे तो हमें यहाँ पे मैसेज शो करेगा you are an adult now. अगर हम यहाँ पे 25 से ज़्यादा एज भरेंगे तो हमें यहाँ पे ये देखो कुछ भी प्रिंट होके नहीं आएगा। अगर हम यहाँ पे 25 या 25 से नीचे जो भी यहाँ पे एज भरेंगे तो हमें ये मैसेज शो करेगा। अब देखो यहाँ पे 26 की जगह हम यहाँ पे करेंगे 19, 19 किया। इसके बाद इसको यहाँ पे फाइल पे जाएंगे और सेव पे क्लिक करेंगे। सेव पे क्लिक किया तो ये जो 19 है ये 25 से नीचे एज है। यहाँ पे इसको रिफ़्रेश करेंगे तो ये देखो यहाँ पे हमने रिफ़्रेश किया तो फिर से हमें ये मैसेज शो हो गया you are an adult now. तो इस तरह से if statement काम करती है। तो इस वीडियो में हमने ये सीखा कि PHP में if statement कैसे काम करती है, इसके बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। धन्यवाद।